ऑलराइट फ्रेंड्स, तो लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देख लिया होगा कैसे हमने काउंटर कॉन्ट्रैक्ट को बनाया और थोड़ी बहुत मैंने आपको इसकी इम्प्लीमेंट भी करके दिखाया। इस वीडियो में थोड़ा सा इसको चेंज करते हैं, कोड को कैसे छोटा कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो पह-, सबसे पहली बात, कंस्ट्रक्टर का इस्तेमाल हम लोग यूजुअली नहीं कर सकते या नहीं करते हैं तो भी काम हो जाएगा। आप बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इसकी वैल्यू दे दो, but it should be public, ठीक है। ये हमारा पब्लिक होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में जो हमारा कंस्ट्रक्टर होता है वो क्या करता है, वो पब्लिक ही होता है और वो जो इनिशियल वैल्यू होती है उसको सेट करने के काम आता है। तो पहले से सेट कर दो ऐसे बिना किसी, आप बिना किसी का इस्तेमाल किए, बिना किसी, अ, कंस्ट्रक्टर का इस्तेमाल किए, ठीक है। तो ये अब गेट कॉन्ट्र-, गेट काउंट की हमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी पूरे फंक्शन की। क्यों? क्योंकि भाई, अ, ये फंक, ये क्या है, ये जो वेरिएबल है ना, ये वेरिएबल ही पब्लिक हो चुका है। अब अब ये वेरिएबल एज अ फंक्शन हमारा काम करेगा, तो इसकी ज़रूरत पूरे की मेरे को नहीं पड़ेगी। अब सिर्फ और सिर्फ मेरे को ज़रूरत किसकी पड़ेगी, वो पड़ेगी इंक्रीमेंट काउंट की। तो मैं इसको फिर से क्या करता हूँ, कंट्रोल एस से सेव करता हूँ, फिर चलता हूँ यहाँ पे और इसको फिर से कंपाइल करता हूँ। कंपाइल जैसे मैंने किया इसको, कंपाइल के बाद मैं नीचे चलता हूँ यहाँ पे, सब कुछ सेम सेलेक्ट है। अपने इसी वाले अकाउंट से मैं डिप्लॉय करूँगा, डिप्लॉय पे क्लिक करूँगा, डिप्लॉय करके चीज़ फिर से डिप्लॉय होगी और आप लोग देख सकते हो थोड़े से पैसे और कम हो गए मेरे, ठीक है, क्योंकि आपको पता है गैस लगती है इसमें, ठीक है। तो ये आ गया मेरा। अब देखो, अ, यहाँ पे अब जब आप जाओगे तो ये पुराना वाला है, ये तो पुराना वाला है, ये देखो दूसरा वाला है, ये देखो पुराना वाला, ये दूसरा वाला। पुराने वाले में गेट काउंट था, इसमें गेट काउंट ही नहीं है, इसमें काउंट है सिर्फ। काउंट की वैल्यू ले लो, काउंट की वैल्यू जीरो है। इंक्रीमेंट काउंट पर क्लिक करो, काउंट की वैल्यू ले लो, ऐसे काउंट के ले लो, काउंट के ले लो, इंक्रीमेंट करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, फिर काउंट लो, है ना। ऐसे आपकी चीज़ें काम करेंगी। बेसिकली आपको कंस्ट्रक्टर की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आपको इतना बताना था। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।